शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। आज हिंगनघाट शहर में भी गणपति बाप्पा पूरे उत्साह के साथ विराजमान होते दिखाई दिए, लेकिन corona संक्रमण के चलते हुए सार्वजनिक तौर पर विराजमान होने वाले गणपति बाप्पा शहर में इस बार नहीं दिखाई दिए।
corona संक्रमण रोकने के लिए शासन नियमों की वजह से सभी सार्वजनिक गणपति मंडलों ने इस साल कुछ उचित कदम उठाते हुए नियोजन किया, लेकिन सजावट मंडप डेकोरेशन के साथ की जाने वाली रोशनाई नहीं देखी गई। लेकिन घरों में विराजमान बाप्पा की रंगत सभी ओर दिखाई दी। गणपति बाप्पा के भक्तों ने अपने पारिवारिक सदस्यों के साथ ही गणेश मूर्ति की स्थापना करते नजर आए। हर साल गणेश स्थापना के समय परिवार के शहर के बाहर रहने वाले सदस्य गांव लौटते हैं, लेकिन corona प्रादुर्भाव रहते अपने घर में आने वाले कुछ पारिवारिक लोगों की उपस्थिति न हो पाने से परिवार में नाराजगी दिखाई दी। लेकिन इसी के साथ शहर के मार्केट में बीते दो दिनों से corona प्रादुर्भाव रहते हुए भी बाप्पा के आगमन की तैयारी के लिए आवश्यक वस्तुएं और सजावट के सामग्री के दुकानों में काफी भीड़ दिखाई दे रही थी। इस साल गणपति बिक्री के लिए शहर के कृषि उत्पन्न बाजार समिति के पुराने यार्ड परिसर में 40 दुकानें लगी थी। सभी बाप्पा के भक्त बड़े भक्ति भाव से अपने बाप्पा को घर में ले जाते पाए गए। हिंगनघाट से रवि यनौरकर की रिपोर्ट।